नमस्कार मैं आलोक टिवारी आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूँ और आज की इस वीडियो के माध्यम से हम एक ऐसे पुश्प ऐसे पौधे के बारे में जानकारी लेकर के प्रस्तुत हुए हैं जिससे लगभग समस्त शिवभक्त परिचित होंगे यदी आप भारत में निवास करते हैं और भगवान भोले नाथ के भक्त हैं तो इस पौधे को इस पुश्प को अब तक पहचान चुके होंगे यदि नहीं पहचाने होंगे तो हम आपको इसका नाम बता देते हैं यदि नाम बताने से पहले आप इसे पहचान चुके होंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके आवश्य बताईगा कि आप पहले से इस पौधे को इस पुष्प को पहचानते थे यदि नहीं पहचानते थे तो कोई बात नहीं इस वीडियो के माध्यम से आप इस पौधे को इस पुष्प को पहचान जाएंगे इस पौधे का इस पुष्प का नाम है मदार मदार भी दो तरह के होते हैं एक काला मदार, एक श्वेत मदार काला मदार बैगनी रंग के फूलों वाला होता है आज के इस वीडियो में हम आपके सामने काला मदार ले करके प्रस्तुत हुए हैं इसके बाद वाले वीडियो में हम आपके सामने श्वेत मदार अर्थात सफेद रंग के पुष्प वाले मदार के बारे में जानकारी ले करके प्रस्तुत होंगे आद रनी दर्शको यदि आप भगवान भोले नात का पुजन करते होंगे तो उन्हें मदार का पुष्प अवश्यर पित करते होंगे क्योंकि भगवान भोले नात का पुजन मदार एवं धतूर के पुष्पों के बिना अधूरा माना जाता है यदि आप भगवान भोले नात का पूजन करते हैं तो कभी न कभी मदार का पुष्प उन्हें अवश्य अर्पित किये होंगे और आप इसे पहचानते भी होंगे मदार का पुष्प भगवान भोले नात को अत्यनत प्रिय है कुछ अन्य धार्मिक ग्रंथों पर हमें यह भी उलेक प्राप्त हुआ है कि मदार के पुष्प मदार की पत्यां वीर हनुमान जी को भी अत्यनत प्रिय है उन्हें भी अर्पित किया जाता है आम जन्मानस की मध्ध मदार को विभिन नामों से जाना जाता है यदि संस्कृत में कहें तो मदार को अर्क, मदार, छीरफल, अलर्क, अथवा, शिव पुश्पक के नाम से जाना जाता है हिंदी में आक, आकडो, आकडा एवं मदार के नाम से जाना जाता है बंगाली में आकंद के नाम से जाना जाता है मराठी में रुई के नाम से जाना जाता है और गुजराती में आकडो के नाम से जाना जाता है मदार का पुष्प भगवान भोलेनात को अत्यनत प्रिय है और भगवान भोलेनात के भक्त मदार के पुष्प की तलाश अवश्य करते हैं लेकिन कोई भी इसे अपने घर में लगाना पसंद नहीं करते हैं लेकिन जब भी अपने आराध्य भगवान भोलेनात के पूजन की बात होती है तो मदार के पुष्पों की तलाश अवस्य होती है मदार के पुष्पों का, मदार की पत्तियों का धार्मिक महत्त होने के साथ साथ अनेक अवशधिय तथा वास्तो शास्त्री महत्त भी है लेकिन आपको एक बाद बता दें कि मदार का यह पौधा जहरीला होता है बहुतायत में पाया जाने वाला पुष्प है बहुतायत में पाया जाने वाला पौधा है लेकिन इसे कोई उगाता नहीं है यह स्वतह ही उग जाने वाला बारह मासी पौधा है जिसमें बारह महीने फूल देखने को मिलते हैं इसकी पत्तियां मोटी होती हैं पुष्प गुछेदार होते हैं मदार के पुष्प अथवा मदार की पत्तियों को तोड़ने पर दूधिया रंग का तरल पदार्थ निकलता है जिसे आम भासा में मदार का दूध कहा जाता है क्योंकि वह दूध के रंग का ही होता है लेकिन थोड़ा गाड़ा और जिपचिपा होता है वह जहरीला भी होता है मदार के पौधे के लिए किसी विशेश जलवायू की आवशक्ता नहीं होती है किसी विशेश मिट्टी की आवशक्ता नहीं होती है यह हर शेत्र में हर जलवायू में हर मिट्टी में हर मौसम में उग जाने वाला पाउधा है यह पूरी तरह से कहें तो बेशरम पाउधा है कहीं भी उग जाता है बिना शर्म के उग जाता है आयूरवेद में भी मदार का बहुत बड़ा उपयोग है आयूरवेद की अनुसार पर मदार से इलरजी की दवाईयाँ, डाइबिटीज की दवाईयाँ, चेहरे से जुरी हटाने की दवाईयाँ, सिरदर्द से रहत दिलाने वाली दवाईयाँ, घाव भरने के लिए बनाई जाने वाली दवाईयाँ, तथा खासी में उपियोगी दवाईयाँ भी बनाई जाती है लेकिन आपको बता दें कि बिना अनुभवी चिकित्सक्या वैद की सलाह के बिना इसका उपयोग कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि यह जहरीला भी होता है मदार का पुष्प शिवजी को इतना प्रिय है कि यदि आप एक मदार का पुष्प चढ़ाते हैं तो उस मदार के वजन के दस गुने स्वर्ण दान के बराबर फल प्राप्त होता है यदि आप बीस ग्राम वजन का एक पुष्प चढ़ा देते हैं तो आपको 200 ग्राम स्वर्ण चढ़ाने का लाब प्राप्त होता है वनस्पती जगत में भी मदार का अपना विशी सिस्थान है नीले अथवा बैगनी रंग की आभा लिये हुए यह मदार का पुष्प अर्थात काला मदार भगवान शीव के नील कंठ आउतार को भी इंगित करता है इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने बैगनी मदार के बारे में संपूर्ण जानकारी प्रस्तोत की गई मैं आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिक करके अवश्य बताएगा साथ ही साथ इस वीडियो को अधिसादी लोगों तक शेयर कीजे जिससे की सभी लोगों को इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो सके अब मुझे आगया दीजे मिलते हैं अगले वीडियो पर स्वीत मदार के साथ तब तक के लिए जये जये भारत बंबं बोले नात की जये जये गुरुदेव